CBC Words में आपका स्वागत है तो हम पढ़ रहे थे Classics Maths का First Chapter इसका नाम है Knowing Our Numbers और पिछली वीडियो में हम Shifting Digits वाला Topic डिसकस कर लिये थे आज इसके बाद को जो हमारा Topic है वो डिसकस करेंगे 1.2.3 Introducing 10,000 ठीक है? अब 10,000 कैसे बना क्या है उसके पीछे कहानी वो सारा हम देखेंगे तो हम यह जानते हैं कि 99 के बाद कोई भी 2-Digit Number नहीं होता है 99 के बाद क्या होता है? 100 आता है 100 में कितने डिजिट है? 3 digits है तो हम यह कह सकते है 99 क्या है? Greatest 2-Digit Number है, सबसे बड़ा 2-Digit Number है इस तरीके से जो सबसे बड़ा 3-Digit Number होगा वो क्या होगा? 999 होगा Greatest 4-Digit की बाद कर लें तो 9999 तो हमें क्या मिलेगा? अगर इसके अंदर हम 1 Add कर दे तो चलिए हम पैटर्न को समझ लेते हैं हमारे पास Greatest 1-Digit Number था जो की 9 है, उसमें हमने 1 Add कर दिया तो हमारा 10 हो गया 10 को हम क्या लिख सकते हैं? 10 into 1 वाई 10 को अगर 1 से Multiply करोगा तो 10 ही आएगा, तो 10 into 1 लिख सकते हैं इसके लिखने के पीछे कहानी क्या है? ये बताना चाहरा है कि 1 कितने है? 10 है तो बाद में जो नमबल लिखा है वो बता रहा है कि कितने है? 10 है कहने के वालद अभी जिसे आपके पास 1 रुपए का सिक्का है तो ऐसे 1 रुपए के कितने सिक्के हों कि 10 रुपए बन जाए? तो आपका होगे 1 रुपए के 10 सिक्के हों यह देख सकते हो, यहाँ पर हमारे पास 10 सिक्के हैं, 10 coins हैं, 1 rupees के, तो इनकी value क्या होगी, 10 रुपए बनेंगे मिला के, अब दूसरा वाले देखो, greatest 2 digit number क्या होता है, 99, इसमें हम 1 add कर दे, तो क्या बन जाता है, 100 बन जाता है, 100 कम क्या लिख सकते हैं, 10 into 10, 10 multiply by 10 क्या होता है, 100 होता है, यहाँ लिखने का मतलब यह है, कि अगर आप से बूचे 10 कितना है, तो आप कहोगे 10, 10 है, यानि 10 रुपए का, अगर सिक्के के हम बात कर लें, यहाँ पर हमने पहले 1 rupee coin देखा था न, तो 10 रुपए के सिक्के की बात कर लें, 10 रुपए के जो सिक्का है, वो हमा हम 1 add कर दें, तो हमारा कितना मन जाएगा, 1000, और 1000 पर लिख सकते हैं, 10 into 100, तो 10 हम सेम रख रहे हैं, बस आगे वाले में हम अपना 0 बढ़ाते चले जा रहे हैं, पहले 1 था, फिर 10 हो गया, फिर 100 हो गया, कहने का मतलब यह है, कि यहाँ जो लिखा हूँ असको हम क्या कह सकते हैं, हम यह कह सकते हैं, हमारे पास कितने 100 हैं, आपसे पूछा जाए, तो आप कहोगे 10 100 है, 10 100 का मतलब यह है, 100 रुपई की 10 नोट, चले मैं आपको बना के दिखाता हूँ, तो हमारे पास 100 की नोट यह हो गई, एक यह हो गई, तो हमारे पास सारी 100 की नोट है, अगर मैं आ जो single digit number है, उसमें हम one add कर दें, तो smallest two digit बनेगा, smallest two digit number काउन सा होता है, 10 होता है, इस तरीके से एगर greatest two digit number में one add कर दें, smallest three digit number बनेगा, जो कि क्या होता है, hundred होता है, और सबसे बड़ा three digit number में one add कर दें, तो सबसे छोटा four digit number बनता है, ठीक है, यह हमने देखा, जो कि हमारा thousand हो तो इस pattern से इस हिसाब से हम अंदाजा लगा सकते हैं, अगर हम one add कर दे, to the greatest four digit number, greatest four digit number क्या है, 9999, इसमें अगर हम one add कर दे, तो क्या आ जाएगा, smallest five digit number बन जाए कि नहीं, जो भी pattern सीखते हुए आ रहे हैं, उस हिसाब से, five digit मतलब one, zero, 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 और zero, यह हो गया, तो यही चीज़ 999 के बाद, जो कि हमारा 10,000 होगा, तो इसको हम 10,000 कहते हैं, तो इस 10,000 को यह लिख सकते हैं, 10 into 1000, तो जैसे कि मैंने starting में आपको कई सारा बताया, यहाँ पर भी वही होगा, कि आप से पूछा जाए कितने 1000 हैं, तो आप कहोगे 10,000 है, यही रुपी वाले example ले लें, तो हम हमारे पास मालो 100 की नोट नहीं थी, 1000 की नोट थी, जो कि अब चलना बंद हो गई, पहले चलती थी, तो 1000 की नोट हमारे पास है, तो ऐसी कितनी नोट हो, कि आपका 10,000 बन जाए, यह हम कह सकते हैं, 1000 की नोट हमारे पास 10 है, तो उसकी वैलू कितनी होगी, तो आप क्या पाज 10,000 की नोट है, एक हजार किती नोट है, 10, तो वहीं से ये बना है, कि कितने थाउजंट है, आप को गए 10,000 है, अब ये चीज आपको इतना क्यों सिखाया गया, सीधे बता जाए थे कि हाँ, अगर आपके 1 और 4 0s लगे हैं, तो उसके हम 10,000 कहेंगे, तो ऐसा इसली हु आँगे आगे, वो सीखने के लिए जरूरी है, कि आप समझ पाओ, कि 59,000 असल में है क्या, तो ये क्या है, कितने थाउजंट आपसे पूचा जाए, तो आपको गए 59,000 है, इस चैप्टर की और वीडियो अगर आपको देखनी है, तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वी करना है, स्क्रॉल डाउं करोगे, तो यहाँ पर इस चैप्टर की जितनी भी वीडियो है, सब का लिंक आपको मिल जाएगा, पार्ट वन, पार्ट तू, पार्ट तरी इस तरह से करके है, तो जो पार्ट वाली वीडियो आपको देखनी है, उसके साथ में जो ब्लू कलर से उस पे क्लिक करोगे तो वो वाली वीडियो प्ले होने लगेगी और नीचे आओगे तो यहाँ पर मैंने chapter wise भी playlist बना दी है यानि जिस chapter के आपको वीडियो देखनी है जिस chapter 1 है इसके साथ में जो blue color से link है उस पे क्लिक करोगे तो chapter 1 की जितनी भी वीडियो हैं वो सारी यहाँ पर open हो जाएगी इस तरह जिस chapter के भी आपको देखना है वो यहाँ से देख सकते हो और नीचे यहाँ पर आओगे तो आपको दूसरे subjects के भी playlist का link मिल जाएगा तो वहाँ से और subject की वीडियो आप देख सकते हो ओके थैंक यू